हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का इस platform unlimited education पे मेरा नाम है अभिजीत कुमार honor of this platform और यह मेरा qualification है यहाँ पे मैं बात करूँ आपका ssc exam के बारे में और math book के बारे में आप सभी को यह बात तो पता होगा कि market में एक से एक book available है लेकिन समय के साथ competition बढ़ता जा रहा है आप को यह भी पता होगा है और यही सब रीजन है कि market में एक new book launch हुआ है quant sir के नाम से ध्यान से समझना क्या बता रहा हूं market में एक new book launch हुआ है math का 2024 exam के लिए ठीक है तो जितने भी unlimited education के serious student हो जो ssc का भी preparation करते हो या हर वो इंसान जो ssc exam का preparation कर रहा है आप सभी को यह भी पता है कि ssc में बहुत सारा exam होता है जैसे कि आपका cgl हुआ, chsl हुआ, mts हुआ, cpo हुआ, gd वेगरे सब कुछ और जिस इंसान का math अच्छा होता है उसका reasoning अच्छा होता है और जिसका math reasoning अच्छा हुआ उसका selection होने का chance भी उतना ज़्यादा increase कर जाता तो यह जो आपका book design किया गया है ना, यह कुछ unique way में design किया गया है मैं इसका एक cover page आपको दिखा देता हूँ, यह book का आपका front page है और यह आपका back page है cover का, है ना, for ssc cgl tire 1 और यह चुकि cgl सबसे higher exam है ssc का, तो अगर आप इसका preparation करोगे तो साथ ही साथ आपका ssc का बांकी other exam के लिए भी math काफी strong हो जागा, इसमें क्या ना, कुछ unique feature add किया गया है, जैसे कि एक आप देख सकते हो, 8 layer of distribution, है ना, 8 layer of distribution, और यह जो level wise distribution है ना, यही इसको खास बनाता है, तो मैं आपको इस book का demo दिखा देता हूँ, और अगर आपको मन है तो आप sample file download करके check भी कर सकते हो और उसके बाद इस book को आप लोग order कर ले ना, description में link है, और मैं sample file से आपको सब कुछ समझा देता हूँ, देखो यह जो आपका book है ना, इस book का आपका नाम है quant sir, ठीक है, तो इस नाम से आपका book है, और इसमें unique feature क्या-क्या है, जड़ा आप लोग इसको समझो, देखो colorful style में book market में बहुत है, लेकिन आपको उस book से preparation करना है, जिस book से आपको exam में फैदा हो सके, है ना, तो आप एक बार अच्छे से पले समझो, जैसे मैं एक chapter आपको दिखाता हूँ, जैसे यहाँ पर आप table of content देख सकते हो, basic calculation tricks वगरा दिया हुआ है, आप एक बार अच्छे से कर सकते हो, यह जो है, आपका basic calculation tricks वगरा है, इसे आप सीखोगे कैसे calculation speed को increase किया जा सकता है, उसके बाद आपका step wise step दिया हुआ है, मतलब एक दूसरे से linked है, जब आपका यह अच्छा होगा, उसके बाद आपका यह अच्छा होगा, जब आपका यह अच्छा होगा, उसके आपका यह book categorize किया हुआ है, एक बाद आपका percentage अच्छा होगा, तो आपका profit loss अच्छा होगा, ratio and proportion अच्छा होगा, average अच्छा होगा, ऐसे करके, mixture and allegation है, speed time distance है, problem of trends, boards and streams, time and work, pipes वाला, simple and compound interest, geometry आपका, सारा का सारा सब कुछ है ना, mensuration वगरा सब कुछ आप देख सकते हो, यह book आपका 800 plus page का book है, 800 plus page का book है, अब मैं आपको थोड़ा सा chapter दिखाता हो, जैसे ही आपका basic calculation tricks है, तो इसको आप लोग अच्छे से read करना, समझना, यहाँ पर आपका weightage वगरा सब कुछ दिया होगा, कि आपका exam होता है, वहाँ पर किस section से कितने questions वगरा आते हैं, और मैं बार बार बोलता हूँ, color fool के चक्कर में मत रहना, उस book को follow करो, जिस book को पढ़ने से सब कुछ आपको समझ में आ जाए, तो कि simple सी बात है, समझोगे, तभी सीखोगे, और सीखोगे, तो आप दिन रात practice करके time management कर पाओगे, और उसके बाद आप exam में अच्छा score कर पाओगे competition काफी tough है, तो आपको time management, practice, ये सब सीखना परेगा, यहाँ पे जैसे कि आपका theory दिया हुआ है, आप पहले theory देखो, flow diagram के help से सब कुछ समझाया गया है, इसके बाद पूरी तरह से theory टिकर सब कुछ दिया हुआ है, आप इसको अच्छे से देखो, समझो, और उसके बाद आपका level wise question का category बना हुआ है, जैसे यहाँ पे geometry में मैं triangle दिखाता हूँ, तो यह जब triangle का सब कुछ आप देख लेते हो, तो इसके बाद यह सारा आपका sample है, सारा का सारा आपका chapter का, आप लोग भी इसको download कर सकते हो, मैं आपको दिखा दूँगा कहां से download कर सकते हो, अब ज स्रेटी जब आप इसको solve करूगे, यहाँ पर easy level हो गया, इसके बाद आपका hard level हो गया, tough level हो गया, इस तरह से आपका सब कुछ है, यहाँ पर हार लेवर है, और इसके बाद ये calculative only, मतलब यह सब आपका कैलकुलेटिव है, इसको देखो, और यहाँ पर देखो tricky question है, तो य यह सब चीज अभी तक मैंने किसी बुक में नहीं देखा है, conceptual only, tricky only, calculated only, hard level, medium level, easy level, सब कुछ आपका दिया हुआ, है ना, some innovative question, मैंने क्या बोला, 8 level of distribution, है ना, question to be skipped, कौन सा question को आपको skip कर देना है, exam में, है ना, तो यह सब आपको पता चलना चाहिए, पढ़ने वाले बहुत बच्चे हैं, seat कम होता है, completion tough है, तो आपको थोड़ा सा smart way में answer करना है, तो किस question को skip करना है, यह भी आपको बताया गया है, यह किसी भी बुक में, मैंने अभी तक नहीं देखा है, है ना, और इतना ही नहीं, कौन सा question, आपका किस exam में पूछा गया है, जैसे यहाँ पर देखो, यह question आपका क्या है, CHSL 2022 में, यह CGL 2022 में, है ना, यह CGL 2022 में, तो इस way में आपको preparation करना है, दुनिया भर का बुक आप खरीते हो, वो बुक खरीदो, जो systematic way में, आपके लिए design किया गया है, जिसको करने से, step wise आपका सब कुछ अच्छा हो जाएगा, और हमेशा याद रखना, मैं बार बार बलता हूँ, मैं खुद engineering background से हूँ, मैंने भी mtech किया हूँ, गेट निकाल के, जिसका math अच्छा होता है, उसका सब कुछ अच्छा होता है, इसलिए math पे आपको focus करना है, एक right book से, ठीय है, तो यहाँ पे इस तरह से आपको सब कुछ दिखा, अब description में मैंने link दे दिया है, फिर भी मैं आपको यहाँ पे खोल करके एक बार दिखा देता हूँ, यह आपका website है, यहाँ पे आप rating review देख सकते हो, यह 2024 का book है, new launch ही हुआ है कुछ दिन पहले, तो आप अपना number of quantity सेट करके, जितना मन है उतना आप मंगा सकते हो, यह ने within a week आपके घर पे all India कहीं से भी हो, पहुँच जाएगा, यहाँ से आप download sample पे क्लिक करके, sample download कर सकते हो, 810 page का book है, इसका language जो है, वो English है, आप देख सकते हो, publication date देखो, 9 माई 2024, आपका latest book है, ठीक है, 9 माई 2024, उमीद करता हूँ, आप सभी को समझ में आगे आओगा, यहाँ पे file size बगर, number of page बगर, सब कुछ है, यहाँ पे अगर आपको मन है, तो आप रेटिंग वेगर, देख सकते हो, है न, book अभी नया नया लॉंच हुआ है, काफी बच्चे इसको ले रहे हैं, उमीद करता हूँ, आपको सब कुछ समझ में आगया होगा, कोई doubt है अगर आपको, तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्षन में, मुझसे पूछ सकते हो, तब तक आप लोग अच्छे से रहो, मन से एकजाम का तियारी करो, मिलते हैं नेक्ट लेक्चर में, बाई, थैंक्यू,